Hello everyone, आज हम coordinate geometry करने वाले हैं अब यह जो coordinate geometry है, actually वास topic है लेकिन class 10 के लिए coordinate geometry कहलाएगा और वहाँ पर हमें बस 2D तक ही पढ़ना है लेकिन जब हम जाएंगे class 11 में तब हमें यह 3D तक पढ़ना पढ़ेगा तो actually class 11 में जब लिखा जाता है उसको chapter नाम लिखा गया है 3D geometry 3D dimensional geometry लेकिन यह जो 3D dimensional geometry है यह coordinate geometry का ही part है तो आप correlate कर पाओगे class 10 का जो coordinate geometry and class 11 का coordinate geometry that is 3D तो यह एक जो topic है class 10 को भी cover कर रहा है class 11 को भी cover कर रहा है अब दोनों के लिए यह वीडियो चल सकता है अब देखे स्टार्टिंग करते हम coordinate geometry में हम सबसे पहले 1D से स्टार्ट करते है 1D means one dimensional one dimensional का बात करते हैं तो वहाँ पर एक ही axis का बात हो रहा है एक ही axis मतलब मैं ऐसा बना देता हूँ देखे एक ही direction पर चल रहा है 1D है ना 1D ऐसा भी कह सकते हैं हम लोग एक ही direction पर जा रहा है तो जहां पर एक ही axis हो रहा है उसको हम क्या बोलते हैं 1D one dimensional अब हम जाते हैं second 2D में अब 2D का बात करते हैं हम लोग तो उसमें two dimensional आते हो और आप ज्यादातर questions करते हो इसके जिससे की x axis और y axis बनाते हो तो यह हो गया आपका x axis और यह हो गया आपका y axis और यह compulsory नहीं है कि इसको x axis और इसको y axis बोलना आप इसको भी बोल सकते हो इसको भी y axis बोल सकते हो और इसको भी आप x axis बोल सकते हो बस आपको पहले यहाँ पर define करना पड़ेगा कि आप किसको क्या बोल रहे हो क्योंकि आप जो axis बना रहे हो उसको आगे बस लिख देना पड़ेगा आप उसको कौन सा axis treat कर रहे हो है ना आप बहुत बच्चों के दिमाग में आता कि क्या 2D में बस x axis और y axis होता है actually 2D में डो dimensions होने चाहिए दो axis होने चाहिए कोई फर्क नहीं परता कि उसका नाम क्या है तो हमारे पास actually तीनी नाम यूज करते हैं हम लोग x axis, y axis और z axis तो 2D की बात में अगर x axis और y axis लिख रहे हैं हम इसको ऐसे भी बना सकते हैं इसको हमने बना दिया आप y axis और इसको बना दिया हमने z axis उसी तरह अगर आप बोलें सार हम ऐसा बनाना चाहेंगे तो क्या होगा यहाँ पर हम लिख देंगे कि यह हो जाएगा आपका z axis और यह हो जाएगा आपका y axis तो हम देख सकते हैं कि हमें कौन सा axis यूज करना है तो कोई compulsory नहीं होता कि इसको ही x axis मानना है horizontal को x axis मानना ऐसा कुछ नहीं vertical को ही y axis मानना ऐसा कुछ है नहीं तो आप देख सकते हों जैसे कि हमने x axis y axis का एक plane बना रखा है y axis और z axis का बना रखा है उसी तरह हम z axis और x axis का भी बना सकते हैं तो अगर मैं इसको मैं x-axis और इसको मैं z-axis मानता हूँ, तो मैं इसको x-axis और इसको z-axis भी मान सकता हूँ, तो यह ही यहाँ पर ध्यान देना पड़ता है, आप वापस आते हैं 1D में, तो 1D में देखिए हमने हली एक ही axis बना रखा है, तो आप इसको X-axis बोल सकते हो और इसी को आप change करके आप Y-axis भी बना सकते हो आप चाहते हो इसको Y-axis बनाना तो आप वस Y-axis लिख देना तो आपके उपर depend करता करना क्या चाहते हो अब हम करते हैं बाग 3-D का 3-D Geometry इस 3-D Geometry में हम क्या करते हैं हमारे पास यहाँ पर 3-Axis आते हैं X-axis, Y-axis और Z-Axis तो हम क्या करते हैं पहले X-axis बना लिया फिर Y-axis बना दिया फिर हम क्या बनाते हैं Z-axis तो इसको हमने X-axis मान लिया इसको Y-axis मान लिया और इसको हमने क्या मान लिया Z-axis है ना तो मैं फिर से बता रहा हूँ कि यह कोई compulsory नहीं कि आपको इसी तरह ही मानना है अगर आप चाहते हो कि हम किसी और वे उसे मनना चाहते हैं मान सकते हो बस आपको क्या करना पड़ेगा आपको define करना पड़ेगा कि आप मान कि कौन सा एक्सिस को कौन सा नाम देके define कर रहा है हो जैसे कि अगर आपने इसको Y-axis बना दिया इसको Z-axis बना दिया इसको X-axis बना दिया तो आपके मानने के उपर उसको लिया जाता है बस वो आपको ध्यान में रखना है ठीक है तो हम जब भी हम इसको काम करते हैं तो हमें बस यह याद रखना पड़ता है कि हम सबसे पहले यह जो horizontal line है उसको हम मानते हैं फिर उसके बाद vertical को फिर उसके बाद यह जो आपके आप देखोगी actually यह 3D जो हम 2D में बना रहे हैं इसलिए आपको यह थोड़ा सा 2D figure ही लगे अब ही कहने का मतलब है 2D कि 2D जब होता है वह एक actually आप किताब को देखते हो वह 2D figure में होता है कि वहाँ पर length और breadth दो ही dimensions होते हैं आप screen में देख रहे हो mobile के या desktop के screen में वीडियो को देख रहे हो तो वहाँ पर भी length और breadth ही होता है यह आप मान सकते हो length और height होता है या breadth औ dimensions होते हैं उसमें अगर आप उसमें two dimensions होते हैं तो आप उसमें 3D कैसे बना सकते हो है तो वहाँ पर एक problem create होता है ठीक है तो आप अपने हाथ को वह जो अपने class 10 में left thumb rule जो है वह आप formula यूज़ करोगा तो आपको वहाँ पर दिख जाएगा आप वैसा बनाते हो अपने लाइन होगा वह actually r-par कर रहा है मतलब आपके उसके तो actually mutually 90 degree होते है एक दूसरे से अगर x-axis और z-axis के बात करें दोनों में angle कितना का फर्क होता है 90 degree अगर x-axis और y-axis का बात करें तो 90 degree और y-axis और z-axis का बात करें तब भी 90 degree तो तीन लाइन ऐसे लगे होगे हैं जो एक दू तो इसको आप और तरीश के एक्जमपल ले सकते हो जो आपके रूम होते हैं वह normally जो रूम होते हैं वहां पर एक height होता है एक length होता है एक breadth होता है तो उसी को आप 3D समझ सकते हो तो आपके point जो है space में लाइक करेगा तो वह 3 dimensions की value हम दे सकते हैं x-axis का भी value दे सकते है y-axis का भी दे सकते हैं और z-axis का भी हम दे सकते हैं इसको यह जो हो गया आपका overall cover करता है 1D 2D और 3D आप इसके आगे हम लोग पढ़ेंगे कि इसमें हमारा जो values होता है कुछ coordinates के जो values होते होता क्या है जैसे कि हमने 1D में पढ़ रखा था का अगर हमार यहां पर y-coordinate का value 0 and z-coordinate का value 0 यहां पर अगर मैं मान रहा हूं ऐसे और एक line बना रहा हूं उसको मैं y-axis मानता हूं तो अगर मैंने y-axis मान रखा है तो यहां पर आपका x का value 0 हो जाता है और z का value 0 हो जाता है अगर मैं इसी को मैं z-axis मानता हूं तब यहां पर x का value 0 और y का value 0 मतलब यहाँ पर coordinate के value 0 हो जाते हैं उसी तरह अगर हम 2D का बात करेंगे तो यह हो गया हमारा 2D के लिए यह हो गया x-axis और यह हो गया आपका y-axis तो हमें पता है x में y के value 0 होते हैं और z के value 0 होते हैं उसी तरह यहाँ पर y-axis में x का value 0 और z का value 0 तो यहाँ लिख लेते हैं तो आपको शुवदार हैगा यह हो गया यह y-axis में x का value 0 और z का value 0 उसी तरह x-axis में आपका y का value 0 और z का value 0 यह आपको पता होना पड़ेगा तब यह आप questions को बना सकते हो देखिए अब यहाँ पर मैंने x-axis को horizontal लिया था y-axis को मैंने vertical ले रखा था तो यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है कि मैंने y-axis को महाँ पर लिखा हुआ x equal to 0, z equal to 0 और x-axis में y equal to 0 z equal to 0 है ना उसी तरह अगर हम ऐसा और एक बनाते हैं जहाँ पर हम इसको y-axis मानते हैं और इसको z-axis मानते हैं तब उस case में आपके values के जो coordinates के value होंगे वो क्या होंगे देखिए अगर यह z-axis है तो यहाँ पर x का value 0 और y का value 0 और यह y-axis है तो यहाँ पर x का value 0 और z का value 0 तो आपको समझा ही क्या होगा कि कोई भी axis के बात कर रहे हैं तो उसको छोड़के बाकियों का value क्या हो जाता है 0 हो जाता है है ना तो अब यहाँ पर आपको और एक चीज़ करना है देखिए मैंने यहाँ पर x और y लिख रहा है तो इसको हम क्या बोलते हैं इसको बोलते हैं हम लोग x y plane क्योंकि plane मतलब 2D figure ठीक है यहाँ पर हमने zy ले रखा है तो हम इसको क्या बोलेंगे zy या yz plane है ना और मैं yz क्यों लिख रहा हूं क्योंकि हम सबसे पहले यह वाले coordinates को लिखते हैं फिर उसके बात इस वाले coordinate में जाते हैं उसी तरह यहाँ पर हमने पहले इस coordinate को फिर इस coordinate को वैसे आप y x plane गोलो कि वो गलत नहीं होगा लिख सकते हो लेकिन सबसे पहले हम ट्राइ करते हैं कि इसको लिखने के लिए order maintain करना सही रहता है कि उससे हमें गलती होने का chances कम रहते हैं universally इसको पहले लिखा जाता है फिर इसको लिखा जाता है जो universally लिखा जाता है किताब में जो भी points होंगे तो उसको हम उसी order में पढ़ सकते हैं तो आपको यहां समझ आ गया होगा कि कभी इस plane में कभी x का 0 है कभी y का 0 है कभी-कभी change हो जाता है लेकिन z का value दोनों ही case में सेम है मतलब x y plane में x का value y का value कुछ भी हो सकता है लेकिन z का value क्या होगा हमेशा 0 यह बात आपको याद रखना पड़ेगा कि अगर x y plane का बात कर रहे हैं तो z का value हमेशा 0 होगा उसी तरह देखें यहां पर कभी आपका y का value 0 कभी z का value 0 लेकिन x का value तो हमेशा ही 0 है that means y z plane में y z plane का बात करें तो वहां पर x का value हमेशा क्या होता है? 0 होता है उसी तरह अगर हम बात करें और एक plane के बारे में that is x और z plane है ना? तो हमें पता है x z plane में क्या होता है? z axis में x का value 0 और y का value 0 और x-axis में y का value 0 और z का value 0 that means आपका यहाँ पर x का value 0, y का value 0 हो रहा है लेकिन y, sorry, x का value 0 और z का value 0 हो रहा है लेकि y का value constantly 0 है that means x, z plane के बाद करें हम तब वहाँ पर y का value हमेशा क्या रहता है? 0 हो रहता है तो उसी तरह आपको questions को बनाने है clear? आप आते 3D के बात करते है न 3D में आप देखोगे x-axis, y-axis और क्या है? z-axis, तो हमें क्या करना है? कि यहाँ पर किसी particular देखें आप z-axis के बात करेंगे z-axis के बात करेंगे z-axis में y का value 0 और x का value 0 x-axis में y का value 0 और z का value 0 और y-axis में x का value 0 और z का value 0 लेकि particular कोई किसी का value 0 होगा ऐसा कुछ है नहीं कहीं ना कहीं पर किसी ना किसी value का non-zero रहेगा क्योंकि वो 3D पर लाए कर रहा है हम किसी भी directly space में हम किसी को नहीं बोश सकते हैं वो points किया होगा 0 वो कभी नहीं होगा unless it is origin तो origin पर तो 0,0,0 हरक value 0 ही होने वाला है अब 2D में बात करते हैं तब हमारे पास क्या होता है कि यहां पर x-axis और y-axis मानके चलते हैं अभी क्योंकि आपको पता लग गया कि आम इसको z-axis भी लिख सकते हैं हम यहां क्या देख रहे हैं कि हमारा जो main motif है 2D में यह sign convention है आप 2D ने कितने parts में divide कर दिये 4 parts में इसलिए हम इसको बोलते हैं first quadrant इसको बोलते हैं second quadrant इसको बोलते हैं third quadrant और इसको बोलते हैं हम लोग fourth quadrant तो आप देख सकते हो हमारा जो नाम है वो quadrant पर है यहां पर quadrant लिख रहे हैं quadrant means यहां से आप देख सकते हो यहां पर quad quad means four तो यहीं से हमें पता लग जाता कि four parts में divide हो रहा है so second quadrant है ना उसी तरह हमारे पास कौन कौन से quadrant है third quadrant और fourth quadrant क्यूंकि quadrant का मतलब four तो जो 2D figure में दो एक्सिस के वज़े से इसको चार भागों में divide किया जाता है first quadrant second quadrant third quadrant and fourth quadrant तो हम यहां पर actually क्या पढ़ने जा रहे हैं यहां पर हम पढ़ने जा रहे हैं कि उनके sign क्या होता है तो पहले quadrant में ex का sign positive और y का भी sign positive तो हम यहां पर लिखनेंगे positive positive और second quadrant में x negative होगा और y positive होगा हम यहां लिखते हैं negative positive third quadrant में x negative y भी negative तो हम यहां लिखेंगे negative कॉमा negative और fourth quadrant की बात करें तो यहाँ पर x positive और y negative that means आपको यहाँ पर लिखना पड़ेगा positive और negative यह तो 2D की बात है अगर हम 3D में आते हैं तो क्या होगा तो 3D में आते हैं और 3D में हम diagram बनाते हैं तो देखिए सबसे पहले तो आपको मैं x axis और y axis ही बना कर रखता हूं कि आपको थोड़ सा easy होगा है ना तो आपको देखिए 2D आपको चार भाग में divide करता है quadrant में यहाँ पर octane बनाता है octane means oct means 8 तो 8 पार्ट में divide होने वाले हैं तो मैं पहले इसका नाम लिख लेता हूं first octane second octane उसी तरह third octane फिर fourth octane octane से पता लगता है कि 8 पार्ट में divide हो रहे हैं तो उसके बाद fifth octane बस हम लोग यहाँ पर क्या check करें हम यहाँ पर sign पता करेंगी कौन सा octane का कौन सा sign रहेगा है ना जैसे हम quadrant में काम करते हैं उसी तरह हम octane में भी काम करेंगे seventh octane और उसके बाद eighth octane ठीक है तो यहाँ पर आपको मैं एक trick बताता हूँ कि first octane से लेके fourth octane तक जो भी है यह आपका first phase बोल सकते हो या front phase बोल सकते हैं आपको यहाँ लिखता हूँ front phase ठीक है और यह जो fifth octane से लेके sixth octane की बात करें तो यहाँ पर इसको होगे figure में कि x-axis और y-axis है और यहाँ पर मैं बनाता हूँ और एक एक्सिस तो यह सामने वाला front axis हो गया और यह वाला back face हो गया तो हम z-dash बोलते हैं उसी तरह इसको हम x-dash भी बोल सकते हैं और इसको हम y-dash भी बोलते हैं तो हमें क्या करना है कि first octane का sign क्या होगा और second octane का और बाकिक octane के sign क्या होगा बहुत इजी आप देख सकते हूँ बहुत इजी है बस 2-d के साब relate कीजिए आपको समाझा जाएगा देखिए हम हम z-axis के बात ना करें तो हमारे पास 2-d ही बनता है तो 2-d में हम क्या करते हैं first quadrant का हमारा sign क्या होता है पॉजिटिव पॉजिटिव उसी तरह first and fifth का आप पॉजिटिव पॉजिटिव पहले दो एक्सिस का लिग दीजे फिर आप जब z-axis की बात करते हैं जब front हो तो z-positive होता है और back हो तो z-negative होता है उसी तरह second octane के लिखने के लिए आपको second quadrant के बारे में पता होना बढ़ेगा second quadrant का sign क्या देता है आपका negative positive तो जैसे ही second उसी तरह sixth उसका भी negative positive तो front face से तो positive, back face से तो negative उसी तरह third octane के लिखने के लिए आपको third quadrant के बारे में पता होना पड़ेगा that is negative, negative और seventh का भी negative, negative तो अब यहाँ पर आपको positive लगाना पड़ेगा और यहाँ पर आपको negative लगाना पड़ेगा उसी तरह fourth का भी कर सकते हो, देखिए fourth octane में आपका positive, negative रहता है quadrant में यहाँ पर भी positive, negative क्योंकि front face से तो यहाँ पर positive और back face से तो यहाँ पर negative देखिए आप देख सकते हो आपके पास जो है वो आठो octane के sign आ चुके है पहला octane, positive, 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 second octane, negative, positive, positive, third octane, negative, negative, positive and so on तो सारे octane के sign convention है हम इसको लिख चुके हैं उसके बाद हम नया topic पड़ेंगे वो है distance formula so distance formula में होता क्या है distance formula में आप देखोगे तो आपको बस यहाँ पर check करना है कि distance कैसे निकाला जाता है तो एक coordinate मैंने ले लिया x, y, z तो मुझे और एक लेना पड़ेगा तो नाम फिर से सेम होने वाले तो मैं इसको क्या करता हूँ, x1, y1, z1 और इसको ले लेता हूँ, x2, y2, z2 तो यह हो गया हमारे दो points a और b तो हमें distance निकालना है a और b का distance of a, b तो उसका formula है square root of x2 minus x1 का whole का square plus y2 minus y1 का whole का square plus z2 minus z1 का whole का square है ना, so यह जो formula है दोनो classes class 10 और class 11 के लिए काम करेगा क्योंकि हमें पता है 2D में z axis नहीं रहता है z axis का value क्या होता है, 0 होता है तो हमें यहाँ पर तो यह role play ही नहीं करेगा आपको दिखेगा ही नहीं आपको बस x axis और y axis ही नजर आएगा और class 11 की बात करें तो यहाँ पर आपको z axis भी दिखाई देगा है ना, तो normal सी बात है तो easily हम question को solve करते हैं suppose एक example लेते हैं class 10 के level के लिए a और b point है हमारे पास और हमने ले रखा 1,2 और यहाँ ले रता है 4,5 तो a,b का जो value है वो निकालना चाहें हम तो 4-1,4-1 का whole का square plus 5-2 का whole का square 4-1 is 3 का square is 9 plus 5-2 is 3,3 का square is 9 तो यह हो जागा root over 18 तो अगर आप यहाँ से कुछ values निकाल सकते हो तो आप देख लिजेगा इसको आप 3 root 2 कर सकते हो और unit लिखना मत बुलेगा क्योंकि आप distance निकाल रहे हो तो आपको unit नहीं पता centimeter हो या meter हो या kilometer हो है तो आपको यहाँ पर unit लिखना पड़ता है तो यह तो 2-D में आपको x-axis और y-axis लिखा गया है हम 3-D की बात करें तो ज्यादा कुछ changes होने वाले नहीं है सबोज मैं मान लेता हूं point C 1,2,3 और उसी तरह D point मान लेता हूं 4,5,6 जो हम इसमें क्या करेंगे CD का distance निकालेंगे CD का distance will be equal to root over 4-1 का square plus 5-2 का square plus 6-3 का square यहाँ आप निकाल सकते हैं 4-1,3 का square 9 plus यहाँ पर भी 9 और यहाँ पर भी 9 जो यह आजागा root over 27 जो answer will be your 3 root 3 units है ना जो यह होगा आपका answer अब आते हैं हम section formula इसमें क्या करते हैं कि हमारे पास कुछ points दिया जाता है और हमें देखना होता है कि कौन से point किस ratio में divide करते हैं किसी points को आप समझ आएगा आप जब questions करोगे तो 2-D की बात करें तो हमारे पास यहाँ पर points लिखा होता है x axis और y axis के तोर पर तो यहाँ पर x1 और y1 उसी तरह यहाँ पर x2 और y2 तो इसको मैंने मान लिया a, इसको मान लिया b यहाँ पर मैं मान लेता हूँ एक point c जो इसको m is to n ratio में divide कर रहा है तो इसका हो गया x, y तो हमारे पास यहाँ x axis और y axis है यहाँ पर comma दे देते हैं तो हम differentiate कर पाएंगे axis में तो यहाँ पर m is to n ratio जो दे रखा है ठीक और internally हो रखा है यहाँ पर ध्यान देजे यह जो point c है यह दो a और b का internal कहीं point है तो यह exactly बीच में ऐसा कुछ नहीं है आप कहीं पर भी लिख सकते हो तो उसी तरह m is to n का value change हो जाएगा तो हम c coordinate का जो value है x और y का कैसे निकालेंगे देखे x को यहाँ पर लिखा फिर हम क्या करेंगे यहाँ पर हम यह जो m है यह इसका m का cross multiply होगा यहाँ पर भी n जो है यह cross multiply करेगा अगर हम x निकाल रहे हैं तो x axis के साथ ही multiply होगा m into x2 plus n into x1 टीक है divided by m plus n अगर हम y axis का निकालना चाहेंगे तो y equal to फिर उसी तरह cross m का इसके साथ m into y2 plus n into y1 whole divided by m plus n तो class 10 में तो बस हम यहाँ तक ही पढ़ते हैं हमारे पास internally रहता है external रहता नहीं है अगर हम बात करें 3D में तो इसमें क्या हो जागा suppose मेरे पास यहाँ पर a है तो x को कैसे निकालेंगे m into x2 plus n into x1 by m plus n तो मैंने आपको बोल लखे हैं यहाँ पर क्या होने वारा है cross multiply होने वारा है अगर आप m को इससे के साथ multiply करते होगे तो गलत हो जाएगा आपका अंसर उसी दर आप y axis का भी निकाल सकते हो m into y2 plus n into y1 by m plus n तो आपको पता लगया होगे z कैसे निकालोगे z equal to m into z2 plus n into z1 by m plus n यह तो आपने निकाल दिया किसमें internally में अगर externally होगा तो क्या करोगे externally होगा तो आपको बनाना पड़ेगा a point यहाँ पर suppose x1 y1 z1 बीच में कॉमा और यहाँ पर b और इसको लिखते हैं x2 y2 z2 बीच में कॉमा यहाँ पर कोई point लेते हैं c जिसका coordinate होगा x, y, z तो हम यहाँ पर check कर रहे हैं कि ac का जो length है bc का जो length है वो कितने ratio पर है m is to n तो यहाँ पर जो यह c coordinate है externally externally मतलब actually ab का line तो यहाँ पर आप देखोगे ab तो line यहाँ बन सकता है लेकिन यह c point है इस line के अलावा है मतलब अलग से बाहर से तो externally इस case में हम externally बोलते हैं तो ज्यादा कुछ changes होंगे नहीं आप देख सकते हो x equal to हम क्या करते m को अभी भी इसी के साथ multiply करना पढ़ेगा cross और n को इसी तरह तो यहाँ पर लेखेंगे m into x2 minus n into x1 by m minus n तो उसी तरह y axis के लिए y equal to m into y2 minus n into y1 by m minus n और z axis के लिए z equal to m into z2 minus n into z1 by m minus n तो इसी तरह आपको सारे खादम बने तो आपको पता लग गया होगा कि internally और externally में formula में ज्यादा फर्क नहीं है बस वो plus जहाँ जहाँ था वहाँ पर क्या आजाता है minus आजाता है बाकी सब कुस same easy equations यह concept है आपका 3D and coordinate geometry का कर दो